हेलो एंड वेलकम मैं हूँ काजल और आप देख रहे हैं वीकेपी डिजिटल का खास कारिकरम चौक चौराहा और अब हम लोग मौजूद है उपराजधानी नाकपूर के अजनी चौक में और खुश खबरी यह है कि आट सालों से बंद पड़ा घंटा घर या फिर यू कहूँ क्लॉक टावर जो कि अभी फिर से शुरू हो चुका है और नए साल में लोग इसे नए अंदास में देखने वाले नाकपूर महानगर पालिका के आयुक्त सहाब को मैं धन्यवाद देना चाहता हूं कि उन्हों ने अभी इस फॉंटन को फिर से चालू किया है और यहां पर एक अच्छा फॉंटन चालू करके वहां पर एक अच्छा गार्डन बना कर फॉंटन लगा कर वहां पर है फॉंटन के बीच में और इसका सुंदेर करन बहुत अच्छा रहने वाला है नाकपूर की क्लॉक टावर यह एक शान बनने वाली है इससे नाकपूर शहर का सुंदेर करन बनने वाला है और नाकपूर शहर का नाकपूर शहर में एक क्लॉक टावर नाम का अलग ही कंसेप हमारे नादपुर महानागर पालिका में रहने वाला है अभी यह जो अजनी स्क्वेर यहां पर जो लॉक लॉक टॉर बना हुआ है यह जो पुनाना क्लॉक टॉर अभी इसको फिर से शुरू कर दिया गया है बीच में इसके तरब ध्यान नहीं था बाई मिस्टेक प्राशासन का उबात अला के लेकिन आज जिस पद्धती से जीव ट्वेंटी भी यहां पर होने वाला है इसमें ऐसे क्लॉक टॉर को शुरू करना और यह सारी चिदे और यह पूरा ग्रीन सिटी है मेरा सिटी हम सबको उससे जो प्यार है उस प्यार को उन्होंने एक जो निव दे दी है यह हमारे दोनों खासदर और आमदर होने हम लोग उसके शत्रशाह यहने उनके आभारी है मैं यह कहना चाहती हूँ जैसे यह क्लॉक टावर अब तक के तो बन था क्योंकि मैं काफी सालों से यहां पर जाती थी जो इनका याने MNC ने भी जो उसको शुरू किया और वो एक बच्चो के लिए भी अट्रेक्शन है जैसे अपने उपर से भी मेट्रो से जाते है तो अपने को इतना याने सुन्दर नाखपुर दिखाई देता है नीचे से अभी फांटेन वगरे भी चालू हुआ तो इसे बच्चो को अट्रेक्शन लगता है वो सब चीजों के लिए